2022 के आने वाले त्योहारों में हो सकता है कि आप एक नई Bike या स्कूटर खरीदना चाहें, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि भाई आने वाले Bike या स्कूटर कौन से हैं जिनको अगर आप खरीदें तो आपको एक बिल्कुल नया प्रोडक्ट मिल सके। आप लोगों को शायद याद होगा कि मैंने कुछ दिन पहले shine 100cc की वीडियो बनाई थी, जिसमें मैंने आपको बताया था कि भाई होंडा की 100cc bike आने वाली है। तो भाई बहुत से लोगों ने प्यार दिया, लेकिन कुछ लोगों को लगा कि शायद मैं मजाक कर रहा हूँ या वीडियो के व्यूज के लिए ऐसा कर रहा हूँ, लेकिन नहीं दोस्तों, अब आप सर्च कर सकते हैं, आपको बहुत सारी वेबसाइट पर ये पता मिल जाएगा कि भाई ये होंडा की 100cc bike आने वाली है। और ये जैसे कि स्प्लेंडर को पूरा टक्कर देने के लिए मूड बना लिया है होंडा कंपनी ने, तो अब आप ये जान लें कि हो सकता है बहुत जल्द होंडा की 100cc bike देखने में आ जाए, लेकिन हो सकता है उसमें मज़ा भी आए और मज़ा भी ना आए। मैं कारण भी बता देता हूँ, अभी आई भी नहीं है और मैं पहले बता रहा हूँ, और जो मैं बता रहा हूँ हो सकता है वही 100% सच हो। अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि होंडा कंपनी आप अपनी बाइकों में अंडर स्क्वायर इंजन प्रयोग करते हैं, जैसे बोर छोटा और स्ट्रोक बड़ा, जबकि स्प्लेंडर में स्क्वायर इंजन प्रयोग किया जाता है। तो ऐसे में अगर ये 100cc में अंडर स्क्वायर इंजन देंगे तो वो चलने में हो सकता है उतना मजा ना आए, या फिर स्क्वायर इंजन दे दे। अगर ये अंडर स्क्वायर इंजन के साथ आई तो हो सकता है स्प्लेंडर से कम चलाने में मजा आए। तो आने वाले समय में आपको पता चल जाएगा कि भाई होंडा की 100cc की Bike आने वाली है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप स्कूटर खरीदने वाले हैं तो हीरो का मास्ट्रो बिल्कुल नए अवतार में, बिल्कुल नए लुक में बहुत जल्द आने वाला है। तीसरी न्यूज, अगर आप इलेक्ट्रिक स्कूटर खरीदने जा रहे हैं तो हीरो का बिडा स्कूटर बहुत जल्द लॉन्च हो सकता है। कहां पर लॉन्च होगा इसके बारे में मुझे कुछ नहीं पता है, जल्द ही ये लॉन्च हो जाएगा। अगर आ जाएगा तो भाई हम भी उसकी वीडियो बनाकर आप लोगों को दिखाएंगे। इसके अलावा दोस्तों एक और न्यूज़ चल रही है, जैसे पहले मैंने आपको बताया था कि पल्सर 125 N125 आने वाली है, लेकिन अभी कुछ न्यूज़ ऐसी आ रही है कि वो बजाज पल्सर N150 आ रही है। लेकिन मुझे लगता है कि भाई N150 तो नहीं आ सकती, क्योंकि 160 सीसी की Bike आई है। अब उसी को अगर वे ये 150 सीसी में जो पल्सर 150 है उसका इंजन लगा देंगे तो मुझे लगता है कंपनी बहुत बुरा करेगी। मुझे नहीं लगता है कि ऐसा होगा। अगर आना होगा तो पल्सर N125 आएगी, क्योंकि जो पल्सर का रेगुलर मॉडल है, थ्रिल मशीन है, वो वैसे की वैसे रहेगी। हो सकता है जैसे अपाचे में अपडेट हुआ है DRL या LED light या उसमें नए मीटर, या फिर जैसे इसमें अपडेट हुआ है इसी को देखते हुए बजाज पल्सर 150 में नई अपडेट देखने को आपको मिल सकती है। लेकिन भाई N150 तो मुझे नहीं लगता है कि किसी भी कीमत पर आएगी। फिलहाल जो बता रहे हैं भाई उनके पास कोई अंदर गुप्त गुप्त सूत्रों से उनको पता चला होगा। तो फिलहाल इतने Bike या स्कूटर आने वाले हैं और इनके बारे में जान के आपको कैसा लगा दोस्तों आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर आपके पास टाइम है तो आप रुकें, नहीं तो आप इसी नवरात्रि, दीपावली और धनतेरस पर अपने लिए एक प्यारी सी Bike खरीदें, उसको चलाएं और उसको चमकाएं M2R plus premium polish से। और उस पर आप भूल कर भी निरमा और साबुन का प्रयोग न करें, उस पर आप प्रयोग करें M2R shampoo. बहुत ही कम कीमत में मिल रहे हैं, आपके साबुन और शैम्पू की कीमत में मिल रहे हैं। और कच्चा बनियान यूज करने से अच्छा है कि आप इस M2R microfiber cloth का उपयोग करें, जिससे आपकी Bike स्कूटर चमकती रहे और उसकी वैल्यू और रीसेल वैल्यू बहुत दिनों तक बनी रहे। और ये मीशो, फ्लिपकार्ट, अमेजन पर मिल रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप इनको खरीद सकते हैं। और अगर आप मीशो पर ख़रीदेंगे तो आपका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा, वहाँ पर आपको ज़्यादा डिस्काउंट मिलने वाला है। तो देर किस बात की, जाइए नीचे डिस्क्रिप्शन में है, इनको चेक करिए। और बहुत जल्द मतलब कि हो सकता है कल मैं आपको अपाचे 160 2B BS6 जो नई आई है उसकी वीडियो मैं आपको जल्द ही ला कर दूंगा, और वो भी बहुत बेहतरीन वीडियो आने वाली है दोस्तों। और किसी कारणों से अभी जैसे हमारे यहाँ नहीं आई थी, अब जैसे ही आ गई है, शायद आज आ जाएगी, तो मैं कल ही उसकी वीडियो बनाकर आप लोगों को उपलब्ध करवा दूंगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को अपने bike point by Mintu and Rahul को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।